कहते हैं कि रिष्टे का जो बुनियाद होता है वो भरोसे और विश्वास पर टिका हुआ होता है लेकिन अगर भरोसा और विश्वास अगर तूट जाए तो फिर अपना ही क्यों नहों रिष्टा जादा दिन तक टिक नहीं पाता है और इसी प्रकार की कहानी हम आपको आज स कहानी सुनाने का उधेश यह है कि आपको सतर्क करना है एक बहन ने अपने ही सगे भाई की बड़ी ही बिरहमी से हत्या करवा देती है ऐसा क्या होता है कि एक बहन को इस परकार की कदम उठाना पड़ता है कि अपने ही सगे भाई को बड़ी ही बिरहमी से हत्या करवा देती ह ये घटना लगबग 2004 की है सुब़ सुब़ का समय था गाउं से किसान जो है खेतों में फसल काटने के लिए जाते हैं जैसे ही खेतों में इंटरी करते हैं किसान देखते हैं कि खून से लटपत चाया एक यूबक की लाश पड़ी हुई लाश को देखते ही वह किसान जो है चिलाने लगता है और आसपास के खेतों में जो लोग काम कर रहे होते हैं वो चिलाहट की अवास सुनकर उनके पास जो है दोड़े हुए चले आते हैं लोग पुछते हैं कि क्या हुआ कहता कि देखो हमारे खेत के आरी पर एक लाश पड़ी हुई है उसमें से कई ऐसे लोग होते हैं जो उस लाश को पहचान लेते हैं और कहते हैं कि ये तुछ फलाने की लर्का है और इसे गाउं की है तो किसी ने कहता कि अभी हाल ही में ये बाहर सी आया है कापी दिनों से ये बाहर रहता था इस वार जो है एक सब्ता पीछे इस ने गाओं में अपनी घर पे आया है और आज इसकी डेड़ बड़ी है अब ये बाते उस गाओं में जो है पूरा संसनी की तरफ हैल जाता है पूरे आप की तरफ हैलता है कि आखेर ऐसा क्या हुआ कि जो लरका काफी सालों से बाहर रह रहा था आज उसकी घर पे आते ही एक सब्ता के बाद उसका डेड़ बड़ी मिलें ये खबर जब उस लरके की माता-पिता को पहुँशता है तो वो दौर करके आता है और लास को देख करके अपने बेटे को देख करके रोने लगता है वो रहरा करके बिहुस होता है पीता है वो हर खामोस है उनके भी आखोंसे आशुन response लेकिन आब तक यह समझ नहीं आया कि आखिर इसा हुआ क्यों उसकी मा और पिता यह सम together कि आखिर ऐसा हुआ क्यों ऐसा क्या हुआ कि मेरे बेटी की हत्या होगी अब एक कहानी बहुत ही दिल्चस्व है आगे की और जब आप बढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि एक कहानी दिल्चस्व है या दर्द नाग आनन फाने में जो है पुलिस को इनफ्रमेशन किया जाता है जनकारी दे जाती है उसके बाद पुलिस अपनी दलबल के साथ मोके वरदात पर पहुझता है और लास को जो है पंचनमा करके पोसमाटम में भेज जेता है उसके बाद पुलिस उस ख़बर को जुटाने में लग जाती है जिस ख़बर से पूरी गाउं में संसनी फैल गया था और उसकी तहकिकात में जो है पुलिस जुटती है और ख़बर निकालने की कोशिस करती है सच चाही जानने की कोशिस करती है कि आखिर ये घटना कैसी हुआ ये घटना किस ने करवाया पूरी तहकिकात जब होता है जब लोगों के सामने ये ख़बर पहुशता है कि एक भाई को उसकी अपने ही बेहन ने बड़ी ही बेरहमी से हत्या करवाती है जब ये पूरी गाउं में ये जिला में जब उस समय प्रिंट मीडिया में जब अरी ख़बर फैली तो बहुत सारे लोगों को जो है रिस्ता पर से विश्वास उट गया ख़बर बहुत चोका देने वाली थी जब वो लर्का बाहर से वो लर्का दिल्ले में रहता था जब वो दिल्ले से अपने घर पे आया तो दोस्तों यार के साथ में वो गाओं में घुमने के लिए निकला दोस्तों यार के साथ गाओं में घुमने के लिए निकला और उसी में से एक दोस्त ने कहा कि एक बात है जो तुम्हें पता है तुम्हें ख़बर है तो कहता कि मुझे क्या पता मैं तो एक सिर्था पहले जूरी हुई खबर है जब वो लरका यह सुनता है कि मेरे घर के और मेरी बहन से जूरी हुई खबर है तो वो लरका विस्तार से उसे पूचता है कि बताओ अकर तुम क्या जानते हो क्या बात है जो मैं नहीं जानता हूं कहता कि तुम्हारी जो बहन है वो होटल में जाती है और होटल में रात गुजारती है बड़े-बड़े लोगों के साथ जो होटल में लोग लड़किया डिमांड करती है और होटल के मैनेजर और माले के साथ सेटिंग होता है और वो अपने ग्रहक कस्टमर को रात को या दिन हो लरकिया जो है प्रोस्ती है उसके बदले में पैसे लेते हैं आप सभी लोग जानते भी उसके बाद क्या होता है कि जब वो लर्का अपने घर पर आता है और अपनी मा और बहन पिता जी से ये बात पुछता है लेकिन वो अपने बहन के हाव भाव से वो पता कर लेता है कि सचाई इसमें कितनी है वो करता क्या है कि वो लर्का अपने बहन को घर का अपने बहन को समझाता है कि इस परकार से नहीं करना चाहिए तुम्हें अगर तुम इस परकार से करती हो तो आइंदा के बाद तुम्हें घर से बाहर जाने की जरूरत नहीं है अगर तुम घर से बाहर अगर जाओगी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा लगा निगरानी उससपर लगा अब होता क्या है कि वह लरकी होटल नहीं पहुंचती तो पहले से जो उस लरकी की सहेली होती और हुद जो लरकी होटल में जो उसफर करकी देव, बेपार करती थी वो सबी लरकी के पास आफन करती है और बोलती है कि तुम आजकल आती नहीं हो अकर बात क्या है तो वो लड़की जो है बताती कि देखो हमारी काम के बारे में हमारी भाई को पूरी सचाई पता चल गया और हमें घर से निकलने पर मजबूर कर लिया लेकिन वो कहता रहे कि जिसको अगर एक बार चस्का लग जाता है फिर उसकी चैन कहा जब तक उसको नहीं करती है तब तक उसको चैन ही नहीं मिलता इसी परकार से कई दिन बीटता है और बीटने के बाद लगतार जो है ये लर्की अपने सहली से बात करती रहती है, एक दिन की बात है कि उसकी सहली कहती है कि तुम आजाद हो जाओगी अगर एक बात मेरी मानोगी तुम आजाद हो जाओगी, तुम्हारे रास्ते की काटा जो हट जाएगा, वो लर्की कहती है कि थोरा सा वो लर्की बोलती है कि मुझे कुछ सोचने का मुका दो, कहता है कि सोचने के मुका नहीं, ये तुम्हें करने की समय आ चुकी है, फिर क्या था कि पूरी पलान बनाती है वो लर्की कुछ लर्कों के साथ मिलकर, और जिस परकार से इस लर्की को बताती है उसकी सहली, कि तुम अपने भाई को कहना कि चौक पर एक अपना रिस्तिदार आया हुआ है, उसको रिसीब कर लेगा, और ये जो लर्की है रात को शाम को आठ वजे अपने भाई को जो है कहती है कि चोग पर एक अपना डिस्तदार है जो आ रहा है जो चार चका से है फोर विलर से है और उसको ले करके घर पे आ जाओ वो चार चका पर वहां बैठा हुआ है कि पूरी प्लानिंग इसी परकार्चे थी लर्के की मुबाइल पर जो है फोन आता है और लर्के को ये बताया जाता है कि हम आपके रिस्तदार हैं हम चोग पर रुके हुए हैं यहां से हमको रास्ता नहीं मालूम है आप आगर कि हमें रिसीब कर लेजी अपने घर तक लेकर वो लर्का फॉन से बाते करते हुए घर से निकल जाता है गलती वो लर्का तब करता है जबकि वो फॉन से बाते करते हुए बाहर तो निकलता है लेकिन अपने मा और पिताजी को एक सब्द भी इस विशेपर नहीं बताता है जो कि उसकी बहन जो इतनी बड़ी सिटिंग जो इतनी बड़ी पलान बना चुकी थी वो बहन भी नहीं चाहती थी कि हमारे मा और पिदाजी को मालूँ वो लर्का चोक पर पहुंचता है और उन से बाते होती है ठीक उसी परकारते चार चका वहाँ पर लगा हुआ था फोर बिलर वहाँ पर लगा हुआ था उस गारी में जो इस लड़का को बेठा लिया जाता है चौक से कुछ दूर जाने के बाद एक सरेह में चौर मेले करके जाता है और उस लड़कों को जो है बड़ी ही बेरहमी से उन साड़े अपराधी हत्या करके और बीच खेतों में फेक देते हैं सुबह सुबह जब किसान जब फसल काटनी के लिए जाते हैं तो देखता है कि डेड़ बड़ी पड़ी हुए खुन से लगप चाया हुआ है और फिर वो हंगामा होता है फिर वो सनसनी की तरह गओं में ये बाते फैल जाती है उसके बाद जब ये पूरी पुलिस सही साबूत जब इकठा कर लेती है तब वो आउट करता है कि पूरी घटना कराने वाली इसकी बेहन है और बेहन के जड़ी ये घटना हुआ है तब उसकी मा कहती है कि हाँ घटने वाली रात को आठ वदे जब मेरा लर्का जब मुबाइल से बात करती हुए रूम से बाहर निकला तो मेरी लर्की भी एक जगो फॉन पर बातिक कर रही थी लेकिन मेरी लर्की ने फॉन पर इतना जरूर बोली थी कि वो घर से निकल चुका है इतना मैंने सुना था उसकी मा ये बयान पुलिस को दिया उसके बाद पुलिस जो है पूरी साबूत के साथ उस लर्की से पूछ ताच करती है पहले तो वो लर्की आना कानी करती है बताने में ऐसे आना कानी करती है जैसे उस घटना में उसका हाथ ही न हो उसके बाद क्या होता है कि जब पुलिस अपनी सक्ति पेस करती है तो लर्की पूरे बाते जो है पूलिस के सामने उगल देती है फिर उसके बाद पुलिस उस लड़की को और उसकी सहली और उससे जुरा हुआ जितने भी साड़े अपरादिस घटना में सामिल था उस सब को धीरे-धीरे पकर कर सलाकों के अंदर भेज़ देते हैं फिर फुलिस के इनक्वाईरी से गाओं में पूरा संसनी का महौल बन जाता है और फिर वहाँ एक भाई बेहन के रिष्टे के उपर भी सबाल उठता है कई सारे लोग अपने अपने तरीके से कई सारे बाते जो है बोलती थी फिर उसके बाद मामला सांत हुआ उसके बाद पता चला कि ये लरकी अब तक जो है जेल में इस कहाने के उधेश लोगों को परसान करना नहीं बलकि सचेत करना है